हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में क्राफ्ट टू थ्री वन फाइव। तो आज आपके लिए बहुत ही कमाल का आइडिया लेके आई हूँ। अगर आप सिलाई का काम करते हैं तो आपके पास इस तरीके से वेस्ट कतरनें ज़रूर होंगी। तो देखिए, मैं कोई भी वेस्ट कतरनों को फेंकती नहीं हूँ, सारी छोटी छोटी कतरनें मैंने संभाल के रखी हुई हैं और इनका हम आज बहुत ही प्यारा यूज़ करने वाले हैं। तो या तो आप इस तरीके की कतरनों का यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो हम इसमें पुराने कपड़ों का भी यूज़ कर सकते हैं। तो अभी वो भी मैं आपको बताऊँगी। तो जितनी भी ढेर सारी कतरनें देखिए कितनी सारी मैंने इकट्ठी की हुई हैं, वेस्ट पुराने कपड़े वगैरह भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो इन्हीं का यूज़ करने वाले हैं देखिए। तो बिल्कुल वेस्ट मटेरियल से हम बहुत ही प्यारा आज का आइडिया बनाने वाले हैं। तो या तो आप वेस्ट कतरने यूज़ कर सकते हैं या फिर देखिए इस तरीके से हमारे पास ना बहुत ज़्यादा फटे पुराने कपड़े, टी शर्ट्स, लो, लोअर वगैरह होते हैं जो बिल्कुल भी यूज़ेबल नहीं होते, आप किसी को दे भी नहीं सकते। तो इस तरीके के कपड़े भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो या तो आप पुराने कपड़े यूज़ कर लीजिए या वेस्ट कतरने यूज़ कर लीजिए या बच्चों के सॉफ्ट टॉय होते हैं वो भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। और हम बनाने वाले हैं देखिए बहुत ही कमाल का आइडिया, हम बनाने वाले हैं इस तरीके का फ्लोर सोफ़ा, जिसे आप साइड में कहीं भी देखिए कॉर्नर क्रिएट कर सकते हैं। इसे आप छोटे साइज़ में, बड़े साइज़ में ईज़िली बना सकते हैं। सबसे बड़ी बात है ये वॉशेबल है, आप इसे ईज़िली वॉशिंग मशीन में वॉश कर सकते हैं। तो बहुत ही नई ट्रिक से बनाया है, बहुत ही ज़्यादा इजी है इसे बनाना और बहुत प्यारा इसका लुक आता है। तो चलिए हम इसे बनाना सीखते हैं। कपड़े में से आप इसे बना सकते हैं, कोई भी पुराना कुर्ता, कोई भी पुराना कपड़ा पड़ा हो आपके पास, बेडशीट का भी यूज़ कर सकते हैं। तो 20 बाई 20 इंच का मैंने इस तरीके से स्क्वायर पीस लिया है और उसके बाद हमें लेनी है एक ज़िप जो हम यहाँ सेंटर में लगाएंगे और हमें इसे क्या करना है, सेंटर में से कट करके अलग कर लेना है। उसके बाद हम इसमें ज़िप लगाएंगे। ये देखिए, अगर आप इसे बड़ा बनाना चाहते हैं तो मैंने 20 बाई 20 इंच का ये स्क्वायर लिया है, आप 30 बाई 30 इंच का भी ले सकते हैं। उसके बाद ज़िप को रखना है सीधी तरफ अंदर की तरफ, सिलाई लगानी है और सिलाई लगाने के बाद पलटते हुए आपको टॉप स्टिच लगा लेना है। और फिर आपको इसे दूसरी तरफ को रखना है देखिए, और यहाँ पे भी आपको सिलाई लगानी है और उसके बाद आपको इसे पलटते हुए टॉप स्टिच लगा लेना है। तो ज़िप हमारी लग गई। अब हमें एक और रेक्टेंग स्क्वायर पीस लेना है। ये मैंने लिया है थर्टी बाई थर्टी इंच का, वो मेरा ट्वेंटी बाई ट्वेंटी इंच का था, इसे मैंने थर्टी बाई थर्टी इंच का लिया है। अगर आप वो वाला piece thirty by thirty inch का ले रहे हैं तो इसे आप फोर्टी बाई फोर्टी इंच का लीजिएगा। तो बस इसी तरीके से आप इसके साइज़ को छोटा या बड़ा कर सकते हैं। उसके बाद जैसे मैंने फ़ोल्ड किया है, फ़ोल्ड करना है और फाइव बाई फाइव इंच का इसे कट लगा लेना है। सभी साइजेस में आपको कट सेम रखना है। तो ये देखिए हमारा इस तरीके से एक स्क्वायर पीस आ गया साइड में कट के साथ। अब ये वाले पीस को हमने जो जिप लगाई है इसे हम इस तरीके से देखिए ज्वाइन करेंगे। पहले यहाँ सिलाई लगाएंगे, फिर ये वाली लगाएंगे और उसके बाद ये थर्ड और उसके बाद ये फोर्थ लगाएंगे। तो चलिए मैं एक एक करके आपको बताती हूँ कि सिलाई कैसे लगानी है।
तो यहाँ से ले लेते हैं सबसे पहले देखिए इसे यहाँ कॉर्नर पे रख देते हैं हम। यहाँ पे मैंने रख दिया और यहाँ पे आप इसके सिलाई लगा लीजिए। तो ये हमारी सिलाई लग गई। अब सामने वाली तरफ़ लगा लेते हैं, इसे आगे की तरफ़ करते हुए यहाँ पे भी हमने सिलाई लगा ली। तो दोनों तरफ़ हमारी सिलाई लग गई। अब बाकी की दो सिलाइयाँ भी लगा लेते हैं। इसे हम यहाँ पे रखेंगे और यहाँ पे भी हम सिलाई लगा लेंगे और सेम ऐसे ही हमें फोर्थ वाली तरफ़ भी इसके सिलाई लगा लेनी है। देखिए तो हमारी सिलाई लग गई। बस अब हमें इसके कॉर्नर्स पर स्टिच करना है। देखिए तो यहाँ से देखिए इस तरीके से पकड़ना है और वन एक सिलाई, फिर यहाँ से पकड़ना है, यहाँ पे सिलाई लगानी है, फिर यहाँ से पकड़ना है थ्री और सेम इसी तरीके से चारों कॉर्नर्स हमें स्टिच कर लेने हैं। तो इस तरह तरीके से अगर बनाएँगे तो आपको अलग से साइड पट्टी इसमें लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। अब हमें इसमें लगानी है ऊपर की तरफ और नीचे की तरफ एक सिलाई, जिससे इसकी लुक बहुत ही प्यारी आएगी। तो देखिए हमें करना क्या है, जो हमारा कॉर्नर है यहाँ से हम इसे पकड़ेंगे इस तरीके से और यहाँ से पकड़ते हुए देखिए हम चारों कॉर्नर्स पर इसके सिलाई लगाएँगे। तो यहाँ से एक पैर की सिलाई लगाएँगे चारों तरफ और सेम ऐसे ही बाद में हम नीचे की तरफ से पकड़ेंगे और यहाँ से भी सिलाई लगाएँगे। ये देखिए, तो ये सिलाई मैं आपको सिलाई मशीन पे दिखा देती हूँ कैसे लगानी है। तो देखिए ये हमारा कॉर्नर है ऊपर वाला, चाहे तो आप निशान लगा के पिनअप करके भी कर सकते हैं। तो देखिए मैंने इसे पकड़ लिया सीधा इस तरीके से। बस अब एक तरफ से हम इस पर सिलाई लगाना शुरू करेंगे और चारों कॉर्नर्स पर हम इसके सिलाई लगा लेंगे। तो इसमें बहुत ही प्यारी सी पाइपिंग की तरह हमारा डिज़ाइन बन जाएगा। तो देखिए मैंने सिलाई लगा ली इसमें। अब यहाँ से कॉर्नर से आपको टर्न कर लेना है और इसे पूरा वहीं तक आपको सिलाई लगानी है जहाँ से आपने सिलाई लगाना शुरू किया था। और कॉर्नर जो हमारे कट कॉर्नर्स हमने स्टिच किए हैं उसी का रेफरेंस लेते हुए हम इस पे पूरे पे सिलाई लगा लेंगे। तो ये मैंने ऊपर वाले हिस्से पे देखिए पूरे पे सिलाई लगा ली है और सेम मेथड फॉलो करते हुए अभी मैं आपको नीचे की तरफ सिलाई लगा के भी दिखा दूँगी कि कैसे सिलाई लगानी है। ये देखिए तो कितनी फिनिशिंग के साथ देखिए हमारी सिलाई लग गई। तो अलग से पाइपिंग नहीं लगानी है, इसी से हमारा बहुत ही प्यारा डिज़ाइन बन जाता है। तो अब लगा लेते हैं नीचे की तरफ सिलाई हम। नीचे भी सेम हमें ऐसे ही लगानी है। यहाँ पे देखिए हमें ये वाला पकड़ना है, यहाँ से पकड़ते हुए इस पे हम सिलाई लगाएंगे। तो चलिए बताती हूँ कैसे सिलाई लगानी है नीचे की तरफ। तो मैंने इसे पलट लिया और फिर से वही कॉर्नर का रेफरेंस लेते हुए अच्छे से कॉर्नर्स बाहर निकाल लिए और यहाँ से लेते हुए पूरे राउंड पे सिलाई लगाएंगे। तो चलिए सिलाई लगा लेते हैं। तो पूरे पे हमें इसी तरीके से सिलाई लगानी है। तो देखिए कितना जल्दी बन जाता है, बहुत इजी है और बहुत काम का आइडिया है। तो पूरे पे मैं सिलाई लगा लेती हूँ चारों तरफ, फिर आपको दिखाती हूँ आगे हमें क्या करना है। तो जहाँ से कॉर्नर आएगा यहाँ से देखिए इस तरीके से आपको टर्न कर लेना है।
ये देखिए तो पूरी हमारी इस पर सिलाई लग गई। तो आप बताती हूँ आगे क्या करना है। तो देखिए इस तरीके से कितना प्यारा फिनिशिंग के साथ ये हमारा इस तरीके से बन गया। अब हमें क्या करना है, जितने भी पुराने कपड़े हैं आपके पास या पुरानी वेस्ट कतरने हैं, सॉफ्ट टॉयज़ होते हैं बच्चों के, उसके अंदर जो कॉटन होती है वो आप यूज़ कर सकते हैं। फटे पुराने जितने भी कपड़े हैं आपको कट करने की ज़रूरत नहीं है कपड़ों को, आप एज़ it is कपड़ों को इसमें फिल कर लीजिए। तो कतरने हैं तो कतरने फिल कर लीजिए, मेरे पास फॉर्म, कतरने बहुत सारी चीज़ें थी, बचे हुए कपड़े के टुकड़े, तो सब अच्छे से फिल करना है। बस एक चीज़ का ध्यान रखना है, इसे बहुत ना अच्छे से टाइटली फिल करना है। तो इसकी शेप और लुक बहुत अच्छी आती है और इसकी शेप बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती। तो जितना अच्छे से टाइट फिटली आप इसे जितने अच्छे से कपड़े फिल कर सकते हैं उतने टाइट से आपको कपड़े इसमें फिल करने हैं। तो बस एक इसी चीज़ का ध्यान रखना है। और ये बहुत ही प्यारा सॉफ्ट सा देखिए हमारा गद्दा बन के रेडी हो जाता है। सर्दियों में आप इसे बैठने के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो इसके साथ मैं आपको एक पिल्लो भी बताने वाली हूँ और फिर मैं आपको दिखाऊंगी इसका फाइनल लुक कि किस तरीके से हमने इसे यूज़ किया है। तो बहुत ही सॉफ्ट प्यारा सा ये गद्दा बन गया हमारा। अब हम बनाते हैं इसके लिए ऊपर के लिए पिल्लो। तो उसके लिए देखिए मैंने लिया है थर्टीन बाय सेवनटीन इंच का एक पीस लिया है और ज़िप ली है। ज़िप को जैसे हमने पहले सेंटर में लगाया था सेम वही मेथड फॉलो करते हुए हम इसे सेंटर में से कट करेंगे और इसमें हम ज़िप को इंसर्ट करेंगे। तो बिल्कुल वही मेथड, ज़िप की सीधी तरफ अंदर की तरफ रखी, उसके बाद पलटते हुए टॉप स्टिच लगा लिया, दूसरी तरफ रखा और फिर उस पर सिलाई लगाने के बाद टॉप स्टिच लगा लिया। तो देखिए दोनों तरफ सिलाई लगा ली। इसका नाप भी आप अपने हिसाब से छोटा या बड़ा रख सकते हैं। उसके बाद दोनों पीसेस को इस तरीके से रखते हुए चारों तरफ सिलाई लगा लेंगे और बस अब हम इसे सीधा कर लेंगे। इसमें भी आप वेस्ट कतरने, बच्चों के सॉफ्ट टॉयज़ होती हैं उसकी जो कॉटन वगैरह है या पुराने पिल्लो होते हैं उसकी कॉटन आप फिल कर सकते हैं। तो बिल्कुल इसे भी अच्छे से मैं फिल कर लूँगी। तो जो भी ऑप्शन आपके पास घर में हो वो आप इससे फिल कर सकते हैं। तो देखिए बिल्कुल अच्छे से मैंने फिल कर लिया। तो ये हमारा देखिए पिल्लो भी बन के रेडी हो गया। तो बहुत ही प्यारा देखिए इस तरीके से ये हमारा पूरा सेट बन के रेडी हो चुका है। और जब भी आपको इसे वॉश करना है तो देखिए इसके अंदर जो भी कतरने या पुराने कपड़े आपने फिल किए हैं उसे ज़िपर वाले पोर्शन से आप निकाल के धूप में सुखा लीजिए और इसका बाहर वाला कवर आप वॉश कर सकते हैं। तो इसका पिल्लो और ये दोनों वॉशेबल हैं, आप इन्हें ईज़िली अंदर की कतरने निकाल दीजिए और वॉश कर लीजिए और दोबारा से फिल कर लीजिए। तो देखिए इस तरीके से आप इन्हें सर्दियों में कहीं पे भी बैठने के लिए यूज़ कर सकते हैं।
बच्चों को दे सकते हैं बैठने के लिए, वो बैठ के आराम से इसमें अपना काम कर सकते हैं। तो देखिए बहुत ही प्यारा सा आइडिया है और वेस्ट कतरने और पुराने कपड़े सभी के पास होते हैं और वो जो बहुत ज़्यादा फटे पुराने कपड़े होते हैं जो आप किसी को पहनने के लिए भी नहीं दे सकते, वो आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। और अगर आप सिलाई का काम करते हैं तो आप वेस्ट कतरनों से छोटे साइज़ में, बड़े साइज़ में इन्हें बना सकते हैं। तो बहुत ही प्यारा इनका लुक आता है, बहुत ही यूज़फुल है। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आइडिया पसंद आया हो तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। जल्दी मिलते हैं नई वीडियो के साथ। Thank you.